यह चुनाव आपको कहा जाता हुआ दिख रहे हैं भार्ति जनता पार्टटी हेट्रिक करेगी करेगी और करेगी अब नहीं कर रहे हैं एक आपका बयान था कि कॉंग्रेस अगर आई सत्ता के अंदर यह राम मंदर का फैसला पलट देगी ये क्या ये मेरा बयान नहीं है ये बयान है कॉंग्रेस के विश्वस्ता सलाकार का और उन्होंने निर्णे करके लिया है कि हम राम लगा को फिर से एक बार टेंट में बेच के ही रहेंगे लालू जी ने मुस्लिम आरक्षन की बात कही है उन्होंने बुला कि मुस्लिम का आरक्षन होना चाहिए उन्होंने आरक्षन होना चाहिए उन्होंने आरक्षन होना चाहिए उन्होंने ये कहा है पूरा का पूरा इस चुनाब में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे है औरंग जेब कहा गया महाराश्टर के एक नेता ने आपको बुरा लगता है यूँ आपको गुस्सा आता है जितनी घंड उसा लेंगे जितना टीचर उसा लेंगे कमल उतना ही ज़्यादा कि आज हमारे साथ एक बेहत खास महमान मौझूद है और ये खास महमान भारतिये इलेक्शन यानि जो इस समय इलेक्शन सीजन है उस पे सबसे बड़ा एजेंडा है इस मेगा एस्क्लूसिफ इंट्रेक्शन में मेरे साथ मौझूद है देश के प्रधान मंतरी नरिंद मूदी मेरे साथ इस चुनावी सीजन का सबसे बड़ा जिसे कहते हैं सबसे बड़े महमान है यानि एक मेगा एस्क्लूसिफ इंटिव्यू देने के लिए हमारे साथ प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी से में मौझूद है आपके सभी दर्शकों को भी हमारे नमस्कार ये चुनाव आपको कहां जाता हुआ दिख रहा है उससे मैं साब देख रहा हूं कि कॉंग्रेस पार्टी कहो या उसके साथी कहो सबके सब एक प्रकार से दिशाहिन नजर आते हैं आप देखे आपको कहीं पर भी इंडी अलाइंस नजर नहीं आएगा वो नेता नहीं तहीं कर पा रहे हैं वो एजेंडा तहीं नहीं कर पा रहे हैं उनको लगता है कि मोदी का घोर विरोध मोदी को गाली गलोच उसी से उनका काम चल जाएगा और वो उसी के अधार पर चुनाव जीतना चाहते हैं देश इतना बड़ा देश जी आज खास करके जुन्नाव जवान मद्दाता है जी वो यह हमेशा सोचता है कि पर आखिर कर इतने बड़ा देश इतनी वीवी देता है इसा कौन नेता है जिसको समाल पाएगा नाम बताओ इंडी एलाइंस के लोग नाम नहीं बता पा रहे हैं और वो कहते हैं बाद में फिर इतना भी कहते हैं कि मैंने कहीं अगबार में पढ़ा वो एक ऐसी फॉर्मिला ला रहे हैं जिस फॉर्मिला में में पांज साल में 5 प्रधान मंतरी हैं हर वर्षiennent प्रधान मंतरी हैं अगर हर वर्ष प्रधान मंतरी वह लाखेंगे दि कि आप मुझे मुझे बताई तो मिलकर कुणने पानी की जाच करने वाले लोग है तो उनको भुलाया तो उनका पानी तो निकल सकता है। अगर सव मिटर तूपबेल कर देंगे तो पानी अपको निखलेगा और पानी मिलेगा। तो फिर दसों किसानों ने ऐसा करो दस मिटर मेरे यहां गड़ना करो दूसरे ने कहां दस मिटर मेरे यहां करो तो पानी निकलेगा तो पांच साल में प्रधान मंत्री इतने बड़े देश को वो समझ भी नहीं पाएंगे लेकिन विपक्ष कहा रहा है कि 400 पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे अब नहीं कर रहे हैं मैं कल भी बोला हूं जी अब वह ठीक है कि उनकी चिंता यह है आकि कॉंग्रेस का एजटा क्या है कि चार सो पार कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे उनका एजटा नहीं कि वो कितनी सीटे जितेंगे और कैसे जितेंगे मैंने करीपरिम दुस्तान के एक तीन चार राज बाकी है कि सभी राज्यों का भ्रह्मन किया है और सभी राज्यों के भ्रह्मन से मैं देख रहा हूं कि यह आंधी है आंधी बड़ी आंधी और चार सो पार बहुत आराम से देश की जनता करने वाली है विपक्स 19-24 में विपक्स के नाते भी विफल गया है जो लोग विपक्स के नाते भी 20 पल गये हो उनको इतना बड़े देश का कारवार कौन देगा लेकिन एक सवाल मन में आता है कि बीजेपी ने 2019 के अंदर 303 सीटे अपने दम पर पाई हिंदी भाषी राजियों में एक तरह से बहुत बड़ी सीटे भारते अंता पार्टी को मेडी लेकिन इस बार क्या वो रिपीट हो पाएगा और आप देखिए भारती जनता पार्टी जो आप इतनी पुरानी सोच के साथ बैठे हु गोवा हिंदी भाषी है क्या गुजरात हिंदी भाषी है क्या महराष्ट्र हिंदी भाषी है क्या असाम हिंदी भाषी है क्या बंगाल हिंदी भाषी है क्या करनाटर का हिंदी भाषी है क्या आज भारती जनता पार्टी पूरे देश में है और पूरे देश में मैं कह रहा ह जनता पर्टेट करेगी करेगी और यह यह मोदी कहता है इसलिए करेगी देश के 140 करोड देश वास्यों त्य ताय कर लिया है इसलिए 400 पार होना है और भारतिय जनता पर्टेट भी अपने सारे रेकॉर्ड तोड़ेगी और एंडिये भी अपने सारे रेकॉर्ड तोड़ेगी तेल्गू स्टेट्स में आपको क्या लगता है आंधरा में आंधरा एंधरा एंधरा तेलंगणा इस चुनाव में साउथ सबसे बड़ा सर्प्राइज देगा केरल तमिलाडू पुडिचेरी क करनाट का आंधरा तेलंगणा सभी में अइतिहासिक परिवर्तन आपको नजर आएगा और बहुत बड़ी सिध्वी भारती जैनता पार्टी और एंडिये के पक्ष में रहेगी जिए बिलकुर साफ नजर आता है और मैं मानता हूं कि तेलंगणा क्लीन स्विप करेगा जिन वर jun suffers करेगा जहां शुटर में सफरोaff के शुनाव का व्हांबी जहां भारती जैनतापार्टी है वो रिपीर करेगी जहां एंड्य को वो नई सरकार बने दी और इसलिए इन सभी राज्यों में सरकार बनना तय है आंधर तेलंगणा में भी क्लीन स्विफ होने वाजा है एक मैं पूरदेश घुम रहा हूं चुनाफ के लिए एक चीज मैंने देखी इस चुनाफ में नरेटिव बार-बार बदले पहले द07 की बीजपी के लीडर के फीेक चलाए गए नरेटिव बार-बार बदल रहे हैं कैसे सकते हैं झुनाव का नरेटिव एक है और वो है फिर से एक बार मोधी सरकार जी चुनाव का नेरेटिव एक ही है अब की बार चारसो पार नेरेटिव वही है लेकिन लेकिन लोग हतास है निराश है जो मुद्दों की तरास में है उनके लिए कि बार बार वह खोज रहें कैसे ठीक है कैसे लोगों के बीच में रहे इसलिए उनको यह खेल करना पड़ रहा है लेकिन वह नीचे तक लोगों को बात पहुंचा नहीं पा रहे हैं लेकिन उत्तर से दक्षन तक पूरफ से पश्चन तब एक नरेटिव है मोदी जी और यह हम प्रेस देश की जंता का प्यार कि यही मेरी बहुत बड़ी सक्ठी जली देश की जंता के आशिरवात यही बहुत म pasture पूझी है और इसलिए प्रेसर मैं देख रहा हूं कि इंडी एलाइस में है क्योंकि उनके इंडी इलाइस बनी नहीं पा रहा है आप बनते ही जरेके केरल में जाकर करके ही उन्हें जणे उन पर छुरा पहुँद दिया खुद चुनाव लड़ गए और पूरे चुनाव में सबसे तीखी यह अलॉचनाव सबसे तीखी भाषा जी अगर मैंने कहीं सुनी है तो वो मैने वाइंड किसी पर कि सुनी यह जहां प्रोक्राम के इतनी वंद्धी तरीके तरीके से आलोच Church और our Congress ने इंडिया लाइस के आपने इन्दियान के साथ Curtad के खिलाफ इतनी वद्धी वाचでも एक आपका बयान था कि Congress सघर आई सत्था के अंदर तो यह राम मंदर का फैसला पलट देगी यह यह मेरा बयान नहीं कि आपने बोला यह मेरा बयान नहीं मैरे मुझे बयान में डाल दालिए यह यह बैन है कॉंग्रेस के विश्वस्त सलाहकार का जो कॉंग्रेस के 30 साल तक और टॉप परिवार के सलाहकार रहे हैं उन्होंने कहा है कि ये तय है और उन्होंने निर्णे करके लिया है कि हम राम लगा को फिर से एक बार टैंट में बेज के ही रहेंगे ये उनके सलाहकार ने कहा है ये कॉंग्रेस वालों ने निर्णे किया है और देश को पुरा भरोसा है कि इस प्रकार की करने की इनकी आदत है गोट बेंग की राजलिते के लिए कुछ भी करना इनकी आदत है एक सवाल और हम बिहार की धर्ती पे है आरजेडी यानि लालु जी की पार्टी और कॉंग्रेस का अलाइंस है इंडिया अलाइंस देखने को मिल रहा है लालु जी ने मुस्लिम आरक्षन की बात कही है उन्होंने बुला कि मुस्लिम का आरक्षन होना चाहिए क्या देखते हैं आप उन्होंने आरक्षन होना चे इतना ही कहा ने जने उन्हों ये कहा है पूरा का पूरा मतलब SC, ST, OBC उनको जो आरक्षन है वो आप मुसल्मानों को देना चाहिए और संबिधान सभाने गंभीर चर्चा करके तै किया था कि इस देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए बाबा साब अमबेड करके भी विचार बहुत पस्ट रहे हैं कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए पंडित नहरू भी इसी विचार के थे लेकिन उसके बावजुद भी राजनीती और सत्ता की भूख ने इनको इतना नीचे गिरा दिया है कि वो दे संगाना के सीम है रेवन्त रेट्डी उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था नहीं हुआ था वो पूछ रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जिसको देश की सेना के प्रति है नफ्रत का भाव पड़ा हुआ है और इसलिए कि देश के सेना नायक को उन्हो सीम हों सबस्क्राइदे पाकिस्तान डी सजी कल स्ट्राइग यह कहता है कि वी था यह यह वहां के अगर हमारी बात नहीं माननी है हमारी देश की सेना की बात नहीं माननी तो वह अपने मित्र पाकिस्तान की लोगों पुश्च्छ उन्ले उनको दो मान ले इस चुनाव में लगातार आपको अप्शब्द कहे जा रहे हैं और अग जिब कहा गया महराश्टर के एक ने ने एक और विपक्षी नेता ने आपको तुगलक का फिर उसके बाद ताना शाह का के आपको बुरा लगता है यू आपको गुस्सा आता है इस पर देखिए हम तो कामदार है बेनामदार है और हम कामदार लोग जरम से गालिया सुन सुन करके बड़े हुए हैं लोगों के ला मुझते मोदी जी आपके इतनी बड़ी एनर्जी का रहश्य क्या है तो मैं कभी मजाग पर कहता हूं कि मैं डेली दो किलो गाली खाता हूं और उसी से मुझे उर्जा मिलती है देकि मेरी एक बहुत पुरानी कवीता है मुझे वियाद तो नहीं है लेकिन उस कवीता का कि जितनी घंड उचा लेंगे जितना कीचर उचा लेंगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा एक सवाल आखरी यह है कि मातां और भेनों का आप से विशेश लगा वैं कल हम बंगाल का वीडियो देख रहे थे उस बंगाल के वीडियो के अंदर महिलाएं मतलब उनके आँखों से देखते हैं तो कि यह बहुत बड़ा एमोश्रा करने के लिए मेरी मात्रू शक्ति को एंपावर करना चाहिए नारी शक्ति को बढ़ावर देना चाहिए तो मैं एक बड़ी सद्धा से एक पूजा भाव से काम कर रहा हूं कृपा करके इसको राजनिति के तरावसी जम्हत तो लिए और मैं चाहता हूं मैं वैसा ही बक्ति भाव से इस देश की मातां की सेवा करो इस देनों की बेहनों क सेवा करो इस देश की बेटियों की सेवा करो यूथ वोटर को फर्स्ट टाइम वोटर उसको आपका मेसेज क्या होगा प्रधान मंत्री मोदी मेरा उनके लिए कोई मैसेज नहीं है मुझे तो देश की युवा का मैसेज चाहिए मैं देश की युवा की इच्छा कांशा के अनुसार चलना चाहता हूं ने अभी जो पेंटिफोटी सेवन का विजन बनाया करी 35 लाख नवजवानों से मैंने फिड़ बैक लिया है और मैं अभी सो दिन का कारकम बनाया है मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं 125 दिन का बनाऊ और मैं थे 25 दिन जो है उसके लिए देश के युवा को पूछने वाला हूं यह 25 दिन के लिए उनके क्या सुझा हूझ ऐख ब्दी stewards का मैं पहले हैं तो मैं इस प्सक्वार घ्ते निरेशन आए की सब्सक्राइबoriented Departate करते हैं इतनी उर्णा आप आते हैं तुकि देश अई-सन करते हैं इतनी ओर्जा आप कहां से लेकर आते हैं चाने उर्जा आप कहां से लेकर आते हैं झाल झाल झाल